Hello friends, welcome to Asma's all in one channel. Friends, आज हम लोग यहाँ पर gajarkahalwa बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग ने यहाँ पर एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है। यहाँ पर हमारी कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाने के बाद हम लोग इसमें 2 चम्मच भरकर घी डालेंगे। यहाँ पर घी हमारा अच्छे से गर्म हो जाने के बाद हम लोग ने यहाँ पर 1 किलो गाजर कद्दूकस कर कर लिया था, वो डालेंगे। यहाँ पर हमको गाजर को अच्छे से कलर चेंज होने तक इसी तरह से इसको भून लेना है। यहाँ पर हमको 2 मिनट अच्छी तरह से भूनकर हो जाने के बाद आप देख सकते हैं गाजर का कलर चेंज हो चुका है। अब हम लोग इसमें आधा लीटर दूध डालेंगे। यहाँ पर हमको पूरा दूध सूखने तक इसको अच्छी तरह से पकाना है। यहाँ पर हम लोग इस पर ढक्कन ढककर रख देंगे और इसको अच्छी तरह से कुक होने के लिए छोड़ देंगे और इसको बीच बीच में चलाना है। यहाँ पर हमको ढक्कन हटाकर इसको बीच बीच में चलाना है और इसका पूरा जब तक दूध एब्जॉर्ब नहीं होता उसमें गाजर में, तब तक हमको इसको बंद नहीं करना है और इसमें चीनी भी नहीं डालना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं गाजर ने हमारा पूरा इसमें दूध एब्जॉर्ब कर कर ले लिया है, पूरा सूख चुका है इसमें से दूध। तो हम लोग यहाँ पर 1 कप चीनी डालेंगे। ये 100 ग्राम के हिसाब से, गाजर भी मीठा होता है उस हिसाब से आप भी डालिए। आपको जितना तीखा मीठा पसंद है, सॉरी तीखा बोल दिया मैंने, मीठा जितना पसंद है उस हिसाब से आप डालिए। फिर इसमें आप ड्राई फ्रूट्स डालिए जो आपको पसंद है वो। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और इसको 2 मिनट के लिए इसी तरह से कुक होने के लिए छोड़ दें। यहाँ पर हम लोग 100 ग्राम खोआ डाल रहे हैं इसमें और फिर इसको 2 मिनट के लिए ऐसा ही छोड़ देंगे कुक होने के लिए और फिर हम गैस की फ्लेम को बंद कर लेंगे। खोआ डालने के बाद इसको अच्छी तरह से 2 मिनट के लिए इसी तरह से भून लेना है। यहाँ पर हम लोग 1 चम्मच इलायची पाउडर डाल रहे हैं और उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
इसको 2 मिनट के लिए ऐसा ढककर रखना है। यहाँ पर हमारे 2 मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितना माशाल्लाह gajarkahalwa हमारा बनकर रेडी हो चुका है। अब हम लोग गैस की फ्लेम को बंद कर लेंगे। यहाँ पर हमारा gajarkahalwa बनकर रेडी हो चुका है। आपको ये वीडियो कैसी लगी हो कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।